जय साई राम जय साईनाथ सोचो तेरा नाम साईनाथ। सुखधाम गुणधाम यशधाम धनधाम साई बाबा तुझे प्रणाम ओ साई बाबा तुझे प्रणाम। जय श्री साईनाथ महाराज। सद्गुरु सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। हम देख रहे हैं साईनाथ का दिव्य चरित्र। पिछले भाग में देखा था कि साईनाथ ने साईनाथ जंगल में तात्या को मिला था और तब साईनाथ ने उनको दो सिक्के दिए थे और वो दो सिक्के का तात्या को बताया कि एक सिक्का है श्रद्धा और दूसरा सिक्का है सबूरी। दो सिक्के के बारे में बताया और तात्या के तात्या और साईनाथ, तात्या बोला साईनाथ को, भैया मैं इतना बड़ा हो गया हूँ, लेकिन मेरे साथ तो आप कभी खेले नहीं, कूदे नहीं, तो अभी तो मेरे साथ खेलना है। तब साईनाथ जंगल में उनके साथ खेलते, दौड़ दौड़ते। तब उसी टाइम सब शिरडीवासी तात्या को ढूंढाल के ढूंढाल के उधर चले आते जंगल में। तब साईनाथ के साईनाथ को पता चलता है कि वो सब शिरडीवासी ढूंढाल के ढूंढाल के तात्या को जंगल में आए हैं। तब साईनाथ तात्या को बोलते हैं, चलो अभी तो मेरे को जाने का वक्त हो गया। तात्या बोलते हैं, नहीं भैया अभी तो जाने का नहीं है, अब तो शिरडी में चले आओ अब। तभी बोलता है साईनाथ, मैंने आपको दो सिक्के दिए, एक बोले श्रद्धा और दूसरा सबूरी का। तभी तो तुम सब्र करो, मैं जरूर आऊंगा तात्या, एक दिन मैं जरूर आऊंगा। लेकिन तात्या बोलते अभी क्यों नहीं? अभी नहीं, अभी मेरा आने का वक्त नहीं हो गया है। माँ तो तेरे को बताती है ना, मैं समाधि करता हूँ, समाधि में लीन हूँ मैं, मैं तपश्चर्या करने गया हूँ। तो अभी तो तात्या जिद नहीं करने का। तभी सब गांववासी तात्या के पास चले आते हैं। तभी उसके पहले भी साईनाथ गुप्त हो जाते हैं।
तभी तात्या बोलता है तो इधर मेरा भैया मुझसे मिला। तो कुलकर्णी बोलता है इसका क्या अनुमान है? तो उनके दो सिक्के दिखाते हैं, ये सिक्के मेरे को मेरे भैया ने दिए और बोला ये श्रद्धा और सब्र का है। तब कुलकर्णी बोलता है ये तो सच बोलता है, लेकिन क्या पता वो कभी आता होगा और गुम हो जाता होगा। तभी कुलकर्णी गुस्से होके शिरडी में वापस चले आते हैं। तब जंगल में उसी दिन और उसी जगह पे सब शिरडीवासी नतमस्तक होते हैं और फिर सब शिरडी में चले आते हैं। शिरडी में चले आते हैं तब कुलकर्णी धोंडू और दगड़ू के पास चलाता है। तब दगड़ू बोलता है मिला का तात्या? अभी तात्या भी मिला और वो बोलता था कि उधर वो ढोंगी भी मिला योगीराज। तो दगड़ू बोलता वो तो कुछ तो बोलता होगा, तो आपको क्यों नहीं दिखाई दिया? बोलता वो मुझसे डरता होगा इसलिए नहीं आया मेरे सामने। कुलकर्णी बोलता है वो सोलह आने सच होता है, वो मेरे सामने आएगा भी क्यों, मुझसे डरता है इसलिए मेरे सामने नहीं आता है वो। तो योगीराज का उपहास करते हैं दगड़ू धोंडू कुलकर्णी। और बाद में तात्या क्या करता है, इट्टी डांडू खेलता है और ऐसी इट्टी मारता है तो सीधा नूरबाजी के घर में चली जाती है। तब नबीला इट्टी लेके आती है, बोलती तात्या इधर मत खेलो, मैंने तुमको कितना बार बोला इधर खेलना नहीं, खुले मैदान में जाके खेलो ना, इधर खिड़की का शीशा टूट जाता हमारा, इधर तो क्यों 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 खेलता है। और उनका कान पकड़ने लगती। तब नूरबाजी आती है और काय का तात्या का कान पकड़ा तूने? तब नबीला बोलती है ये हमेशा इधर इट्टी खेलता है और आप उनके घर में चली आती है इट्टी। तब बायजा भी उधर चली आती है, तात्या तू क्यों हर बार परेशान करता है नबीला को, अभी नबीला को तो शादी होने वाली। तो तात्या बोलते अभी तो मेरे को लड्डू खाने के लिए मिलेगा। तब नबीला उनके पीछे दौड़ के दौड़ती है और बोलती है तात्या मेरा का मजाक मत उड़ा। तभी नूरबाजी बाईजा और आजू बाजू के जो भाई लोग हैं वो जाके बैठ के नूरबाजी के घर पे जाके बैठते हैं और बोलते हैं, कब होने वाला है निकाह, वो लोग कब आने वाले हैं नबीला को देखने के लिए। तब तो वही टाइम एक आदमी दौड़ के चला आता है और बोलता है, वो लोग आए हैं। देखते हैं तो नूरबाजी बोलती है, हाँ वही भी लेके आने के लिए गए हैं। तब उसी टाइम सब लोग चले, चले आते हैं नबीला को देखने के लिए। और नबीला को देख के चांद पाटिल की बीबी, बीबी को, बीबी तो बहुत खुशी हो गई को नबीला के इतनी अच्छी लड़की मेरे लड़के को मिल गई। ऐसा चांद पाटिल को बीबी को लगा और बोली, अभी तो शादी तो पक्की कर लो, कोई बात, क्योंकि वो तंग आ के आए थी। चांद पाटिल भी तंग आ चुका था, कितना बार शा-, शादी इधर जमाई उधर जमाई, लेकिन जमती भी नहीं, कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम आता और रखड़ जाती। और इनका भी नबीला की भी ऐसा हो गया था, कितना बार इतनी बार शादी जमाई लेकिन टूट जाती। और उसी टाइम कोटे पटेल मालसाकांत के पास चला जाता है, बोलता है खंडोबा के पास कुछ तो मांगना पड़ेगा नबीला के लिए। देखो शिरडी में क्या चल रहा था उधर, कुछ धर्म वर्म का कुछ नहीं, वो तो मुस्लिम थी, ये तो हिंदू थे। कोते पाटिल सरपंच थे गांव के शिरडी के, लेकिन किसके लिए मनोकामना मांगते थे? एक मुस्लिम भाईचारा की लड़की के लिए। <laughs> जितना प्यार बढ़ा हुआ था, कौन किसका धर्म कौन किसका, कुछ नहीं, हम सब उस मालिक के बंदे हैं। <laughs> लेकिन हम आपस में लड़ते, क्यों लड़ते पता नहीं, लेकिन लड़ते हैं। चलो साईनाथ का चरित्र देखते हैं। तो बात तो पक्की हो गई, चांद पाटिल को रिश्ता पक्का हो गया और तारीख पक्की करके वो तो चल बसे एक घोड़ा गाड़ी में। और चांद पाटिल अपने घोड़े के ऊपर, छबू के ऊपर बैठकर चल पड़े। वो आगे और वो पीछे, ऐसे मजल दर मजल मजल दर मजल कर करके चल रहे थे। और उसी टाइम रास्ते के बीच में चार पांच डाकू लोग आ गए। कोई घोड़े के ऊपर था, कोई पैदल था, घना जंगल था और उसमें से आ गए और चांद पाटिल को रुकाया, बोला रुक जाओ। तो बोले क्यों रुके भाईजान, हम तुम्हें पता है कि हम कौन हैं, हम पाटिल है। तो बोले तू पाटिल हो गए को हमें क्या।
सब गहने और जेवरात इधर नीचे रखो, नहीं तो हम तुमको मार मारेंगे। और चांद पाटिल को मारने लगे तो उनकी बीवी और बाकी जो उनके साथी सबको बोला, उन्हें बताया और भी उनके पैर पड़ने लगे। बोले इनके मत मारो, जितने गहने उतने सब हम तुमको देंगे, लेकिन उनको मत मारो। तब बोलते हाँ इधर रखो, तब हमको, हम तुमको नहीं मारेंगे। और तब सब सोने सोने चांदी सब गहने उनको दे देते हैं और तब वो डाकू लोग उधर से चले जाते हैं। और तब चांद पाटिल चांद पाटिल देखता है तो उनकी छबू भी भाग जाती है, तो बहुत दुखी होता है। जितने गहने गए उससे ज्यादा दुखी उनकी घोड़ी छबू गई, उससे उससे ज्यादा वो दुखी हो गया। तब वो बैलगाड़ी में बैठ के गांव में चले गए और तब वो बताते किसी को मत बताओ कि हमको डाकू ने घेरा और हमारा सब सोना वीना सब छीन लिया, ऐसा किसी को मत बताओ। तो बोलते नहीं बताएंगे। तभी वो बोलते वो तो छबू ही भाग गए, अब घोड़ा किधर से लाएंगे? नहीं मैं तो छबू को ढूंढ के लाऊंगा, ऐसे चांद पाटिल उनकी बीबी को बोलता है। तभी उसी टाइम चांद पाटिल जिस जंगल के भाग में छबू गुम हो गई थी उस भाग उस जंगल में चले जाते हैं, उस रास्ते में चले जाते हैं और छबू छबू ऐसे नाम पुकार के बोलते हैं कि नाम से भी दौड़ के चले आएंगे। और पहले ऐसी भी थी ना कि जब चांद पाटिल उनको बुलाती तो उनके पास आती थी। तब अभी भी उनको ऐसा लगा कि मैं बोल उनके आवाज़ से पुकारूंगा तो वो चले आएंगे, लेकिन ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। वो थक गए और एक जगह पे बैठ गए। और साईनाथ का नाम तो चल रहा था। एक पत्थर के ऊपर साईनाथ प्रकट हुए थे चांद पाटिल के पीछे। अल्लाह मालिक, और देखते पीछे कौन बोल रहा है, और देखते तो साईनाथ दिखा दिया, लेकिन उनको पता नहीं ये कौन बाबा है। और उनके पास चले जाते, बाबा हाँ बोलो क्या है, इधर एक घोड़ी को दिखा है क्या? अरे किसकी घोड़ी, मैं तो अभी तो बैठा, लेकिन मैं तो इधर से दौड़ दौड़ के चला है, लेकिन इधर तो कोई नहीं था, आप किधर से आ गए? अरे मैं तो सब जगह में हूँ।
मैं सब जगह पे हूँ। तुम क्या घोड़ी को ढूंढ रहे हो क्या? हाँ बाबा, मैं तो ढूंढ रहा हूँ। बैठो चांद पाटिल, बैठो। <laughs> ऐसे नाम बोल के तो आ, मेरा नाम आपको कैसे पता? अरे मेरे को तो सब पता होता है, मैं हर जगह पे हूँ। मैं पशु पक्षी पौधे फूल और आप में भी तो मैं हूँ, सब जगह मुझे सब पता चलता है। तो मेरे को बताओ मेरी घोड़ी कहाँ है? देखो उधर तालाब के, तालाब के पास देखो, वो पानी पी रहे हैं। तो चांद पाटिल को बहुत हर्ष उठ गया कि मेरी घोड़ी तो मिल गई। तो बोलती जाओ उनके पास चले जाओ और पकड़ो उनके। तब चांद पाटिल जब घोड़ी के पास चला जाता है तो घोड़ी दौड़ने लगती है और चांद पाटिल भी उनके पीछे दौड़ने चला चलता है। तब उसी टाइम चांद पाटिल दौड़ दौड़ के थक गए, लेकिन उनकी घोड़ी छबू ना रुकी, दौड़ के चली गई जंगल में। तब चांद पाटिल दौड़ दौड़ के दौड़ दौड़ के बहुत दूर चला गया और नीचे बैठ गया। नीचे बैठ गया और ऐसे ही थोड़ा सा पीछे मुड़कर देखा तो साईनाथ वैसे ही एक पत्थर के ऊपर, जैसे कोई राजा महाराजा बैठता है सिंहासन के ऊपर, तो ऐसे साईनाथ बैठे थे। तो बोलता है अभी तुम तो उस हिस्से में थे जंगल के, इस हिस्से में कब आ गए? मैंने तुमको क्या बोला था? साईनाथ बोलता मैंने तुमको क्या बोला था चांद पाटिल, मैं हर जगह पे हूँ, तुम जहां जहां मुझे को चाहोगे, तुमको जहां चाहोगे वहां मैं रहूंगा, माँ वही मैं वहां हाजिर होऊंगा, मैं हर जगह पे हूँ। तो अब क्या हो गया? तो चांद पाटिल बोलता है वो तो दौड़ी चली गई। तो साईनाथ बोलते हैं दिल से पुकारो उसको, दिल से पुकारो, दिल से पुकारो तो मालिक अल्लाह मालिक वो भी मिल जाएगा। तो तुम और हम कौन हो? दिल से पुकारो, श्रद्धा रखो और सब्र करो मेरे भाई, श्रद्धा रखो और सब्र करो। तब चांद पाटिल बोलते हैं मैं तो पूरा थक गया हूँ, तो बुलाऊं मैं उसको? तो चांद पाटिल बोलता मैं इतने बार से उनको बुला रहा हूँ, छबू छबू बोल के, इतना पाला, इतना पोछा उसको, इतना खाना खिलाया, मेरे को पता है वो तो भाग के चली गई।
आपसे तो क्या, आपको तो कभी मिली नहीं। तो साईनाथ बोलते, मैं बुला उनको, मैं दिल से बुलाता हूँ, देखो छबू आओ, चांद पाटिल को मत सताओ, आ जाओ। तब छबू वो घोड़ी दौड़ दौड़ के चली आती और साईनाथ को ऐसा नमस्कार करती का पता नहीं, <laughs> दो पैर ऊपर करती सीधा और इतना जोर से खिंकालती कि पता नहीं। साईनाथ को नमस्कार क्या छबू ने। <laughs> तब चांद पाटिल बोलता है, अबे ये क्या है, ये कैसा हो गया बाबा, ये क्या है? बोलता मैं दिल की बात जानता हूँ, उनकी दिल की बात मान जानता हूँ। आपने दिल से नहीं पुकारा, मैंने दिल से पुकारा, इसलिए तो वो यहाँ आ गए। तब चांद पाटिल बोलता है, धन्य हो बाबा, धन्य हो। आप कौन है? मैं तो उनका बंदा हूँ, वो मालिक का मैं बंदा हूँ। तब चांद पाटिल का गला बहुत सूखने लगा, बहुत दौड़ा भी बहुत था। साईनाथ बोलते हैं, क्या प्यास लगी क्या? चांद पाटिल बोलते हाँ मेरे को तो प्यास लगी है बाबा। तो जाओ तालाब पे जाके पानी पियो। नहीं वो तो गंदा है। वैसा ही गंदे विचार को हटना चाहिए। आपको लगता है गंदे पानी पीने से आप बीमार पड़ जाओगे, ऐसा तो है। तो इसलिए मेरी एक सीख है चांद पाटिल आपसे कि ऐसे ही गंदे विचार मन में नहीं आने देंगे, देना चाहिए। तो इसीलिए अच्छे विचार लाओ। इसलिए तो मालिक की वस्ती मालिक अपने अंदर प्रवेश कर लेगा। इसलिए अपन जैसा शरीर का ख्याल रखते हो वैसे ही मन का ख्याल रखो। ऐसी सीख बाबा देते चांद पाटिल को। और तब चांद पाटिल साईनाथ के चरणों में गिरता है। तब बोलता है, तेरे को प्यास लगी है ना छबू, तेरे पैर के नीचे देख पानी है। तो वो खुर ऊपर लेती है और सीधा नीचे मारती है, तो जमीन से पानी आता है। धरती माँ के नीचे से पानी आता है। और <laughs> तब बोलते साईनाथ चांद पाटिल को, अब जाप कर पानी पी लो। तो चांद पाटिल साईनाथ के पैरों पे गिरता है, अब तो अल्लाह हो, अब तो मालिक हो, परवरदिगार हो, मेरे छबू तो मिले, लेकिन पता नहीं मैंने बचपना से देखा, बहुत साधु लोग मैंने देखा, मैं तो अल्लाह के दरबार में भी जाता हूँ नमाज पढ़ने के लिए, लेकिन कभी तो नहीं देखा ऐसा फरिश्ता, मैंने पहली बार देखा। और तब साईनाथ के पैरों में गिरते हैं और बोलते मेरे ऊपर अनुग्रह करो। तब साईनाथ बोलते मैं कौन अनुग्रह करने वाला हूँ, मैं तो उस मालिक का बंदा हूँ। और तब चांद पाटिल पानी पीते और बोलते अब हमारे साथ चलो। तो साईनाथ बोलते नहीं, मैं तो नहीं जा चल रहा हूँ, लेकिन आप चले जाओ घर पे। साईनाथ बोलते हैं लेकिन बाबा आपको छोड़कर कैसे चला जाओ? नहीं, इस मायाजाल में मत फंसो तुम, तुमको तो चले जाना भी है। आपकी क्या समस्या है मैं तो सब जानता हूँ। आप सब घरवासी तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। और ऐसा ही ये साईनाथ का भाग, चांद पाटिल और साईनाथ की भेंट मैंने, मैं Yogesh Thange आपके सामने ये रामानंद कृत सागर का इस सीरियल का भाग मैंने आपके सामने भक्तगणों, सब साई भक्तगणों, मैंने आपके सामने पेश करा है। साईनाथ बोलते हैं, श्रद्धा रखो और सब्र करो। वैसे ही ऐसे ही साईनाथ के चरित्र के ऊपर आप भी श्रद्धा रखो। जैसे ही ये गोविंद पंत हेमाड पंत ने जैसा लिखा है, वैसे ही रामानंद ने, रामानंद सागर जी ने आपके सामने सभी सीरियल आपके सामने पेश किए हैं और वही भाग भी मैंने आपके सामने पेश कर रहा हूँ। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताओ और अच्छा लगा तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करो। और यही भाग इधर समाप्त करता हूँ। जय साईनाथ, जय साईनाथ, जय साईनाथ।